नमस्कार दोस्तों, और आज के ओनली सक्सेस यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं schedules of Indian Constitution, Bharat की ANUSUCHIYAN, भारतीय SAMVIDHAN ki anusuchiyan हम लोग डिस्कस करेंगे। और आज का ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि ये हम लोग सिर्फ, ना सिर्फ Schedules डिस्कस करेंगे बल्कि हम लोग शॉर्टकट्स आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। ये इसमें बारह Schedules होते हैं, आपको पता है, और वो बारह Schedules को याद करने का एकदम शॉर्टकट तरीका आपको बिल्कुल, आप इसको बस ध्यान से पूरा वीडियो देखिए। पहले हम लोग पूरा schedule डिस्कस करेंगे बारह, और उसके बाद में एक बस one liner, one liner shortcut है, उसके बाद में आपको पूरा schedule एकदम मुंह जवानी आपको रट जाएगा। तो ठीक है, जो भी हमारे नए व्यूअर्स हैं जल्दी जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए, और आपको कैसा ये लगा वीडियो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइए, जिससे कि हमारा मोटिवेशन और अच्छे वीडियो बनाने के लिए बना रहे। तो चलिए बिना देर के शुरू करते हैं। बस आ, हम लोग इस वीडियो को बहुत लंबा नहीं करेंगे, बस ध्यान से देखिए, पूरा देखिए, और लास्ट में हम लोग इसकी ट्रिक डिस्कस करने वाले हैं और इसका pdf मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला है, यहाँ शुरू करते हैं schedules of Indian Constitution. आपको पता है भारत में बारह ANUSUCHIYAN हैं, बारह Schedules हैं। उसमें एक एक पहले डिस्कस कर लेते हैं किसमें क्या क्या दिया हुआ है। पहला जो schedule है हमारा, फर्स्ट schedule, फर्स्ट schedule में स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज हैं। तो इसमें जो भारत में, भारत में कितने स्टेट्स हैं, यूनियन टेरिटरीज हैं, उससे रिलेटेड प्रोविज़न हमारे फर्स्ट schedule में, पहली अनुसूची में। जो हमारी दूसरी अनुसूची है यानी कि सेकेंड schedule, उसमें भारत में जो डिफरेंट डिग्नेटरीज होते हैं, जो अच्छे अच्छे पदों पर होते हैं, जैसे प्रेसिडेंट हो, गवर्नर हैं, speaker of and deputy speaker of Lok Sabha and Rajya Sabha, supreme court and high court, इनके इमोल्यूमेंट्स यानी कि इनके वेतन दूसरी अनुसूची में डिस्कस किया गया है, यानी कि सेकेंड schedule में। तीसरा जो schedule है उसमें भारत में जो डिफरेंट पद पे हैं, प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट को छोड़ के जितनी भी डिग्नेटरीज होती हैं उनके ओथ्स, ओथ्स मतलब आपको पता ही होगा कि जितनी भी डिग्नेटरीज होती हैं सबकी ओथ अलग अलग होती है, ये हमारे constitution में मेंशन्ड है। उसी तरह से जो प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट, इसमें एक्सेप्शंस हैं। आप लोग ये बिल्कुल एक्सेप्शन को ध्यान रखिए, क्योंकि जब भी ओथ से रिलेटेड क्वेश्चन आता है, प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट उसमें ऑप्शन में तो रहता है, आपको बड़ा ध्यान से क्वेश्चन पढ़ के करना है कि थर्ड schedule में किसका किसका मेंशन नहीं है, या थर्ड schedule में किसका मेंशन है। तो उसमें एक प्रेसिडेंट दिया होगा तो उसमें प्रेसिडेंट और ऑड वन आउट हो गया, तो बिल्कुल प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट थर्ड schedule में मेंशन नहीं है। इसके अलावा लगभग सारी डिग्नेटरीज मेंशन्ड हैं। तो इसको pdf में आप लोग बार में आप मैं दे दूंगा, इसको आप लोग पढ़ लीजिए।
इसके बाद में जो चौथा schedule है, चौथे schedule में दिया हुआ है हमारा राज्यसभा की जो सीट्स हैं स्टेट और यूनियन टेरिटरीज़ में। आपको पता है कि राज्यसभा की जो सीट डिस्ट्रीब्यूशन होता है स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज़ में सबका अलग अलग रहता है। तो हमारी जो फोर्थ schedule है इसका क्या क्राइटेरिया होगा, कैसे distribution of seats of Rajya Sabha होगा, वो सब हमारा चौथे schedule में मेंशन्ड है। अब हम लोग अगला डिस्कस करते हैं पांचवा schedule, fifth schedule of Indian Constitution, पांचवी अनुसूची में schedule areas and schedule tribes. अब इसमें देखिए पांचवा और जो छठवां schedule है ये हमेशा कंफ्यूज करता है, याद करने में बहुत दिक्कत होती है। तो याद करने की टेंशन आप लोग बिल्कुल छोड़ दीजिए, क्योंकि लास्ट में मैं एक ऐसा ट्रिक आपको बताऊंगा कि आप सिर्फ जो है देखते ही समझ जाएंगे कि आपकी किस अनुसूची में किस schedule में कौन सा दिया हुआ है। बस पांचवें में देखिए हमारे जो कंट्री है हर स्टेट में कुछ ना कुछ ट्राइबल्स हर स्टेट में रहते हैं। तो अब जैसे जो पांचवा schedule है, पांचवें schedule में ट्राइबल एरियाज़ और शेड्यूल ट्राइब्स मेंशन्ड है। तो अब इसमें जो नॉर्थ ईस्ट के जो भी स्टेट्स हैं, नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स के अलावा जो भी स्टेट्स या शेड्यूल ट्राइब एरियाज़ हैं वो पांचवी अनुसूची में फिफ्थ schedule में मेंशन्ड है। ठीक है, तो अब याद करने के लिए एक तरीका ये भी है कि नॉर्थ ईस्ट के अलावा जितने भी schedule एरियाज़ हैं वो फिफ्थ schedule में है। अब आपको पता ही है नॉर्थ ईस्ट का जो एरिया है वहाँ पे मेजर जो भी मैक्सिमम जो सिस्टर स्टेट्स हैं, जो भी सात आठ स्टेट्स हैं वहाँ पे, वहाँ पे ट्राइबल एरियाज़ बहुत ज़्यादा हैं। तो उसको जैसे कि वहाँ का एडमिनिस्ट्रेशन कैसा होगा, जैसे देखिए यह मेंशन भी है states of Assam, Meghalaya, Tripura, Mizoram administration, इसमें schedule मतलब इसमें एडमिनिस्ट्रेशन कैसा होगा, यहाँ का ट्राइबल एरियाज़ के लिए क्या पॉलिसीज़ हैं, कैसे उनको ट्रीट किया जाएगा, ये हमारे छठवें schedule में मेंशन्ड है। अब इसमें डिफरेंस देख लीजिए, ये जो नॉर्थ ईस्ट के जितने भी स्टेट जो सिक्स schedule में मेंशन्ड हैं, इसके अलावा जितना भी schedule एरिया है वो फिफ्थ schedule मेंशन्ड है। मतलब नॉर्थ ईस्ट में के अलावा जो भी schedule या ट्राइबल एरियाज़ हैं उनका एडमिनिस्ट्रेशन और उनकी पॉलिसीज से रिलेटेड जो भी आर्टिकल्स हैं, जो भी प्रोविजंस हैं, वो पांचवें schedule में मेंशन्ड है। ठीक है, पांचवें में क्या है, नॉर्थ ईस्ट के अलावा। छठवें में क्या है, नॉर्थ ईस्ट से रिलेटेड है। तो हमारा छठवां जो schedule है वो नॉर्थ ईस्ट से रिलेटेड है। ये याद आप लोग अच्छे से कर लीजिए, ये हमेशा कंफ्यूजन होता है इसमें। अब सेवन schedule, सेवन जो schedule है इसमें detailed list about state and union government. अब जो हम आपको पता है जो स्टेट्स होते हैं और जो यूनियन गवर्नमेंट होती है, इन सबके अलग अलग विषय होते हैं, सब्जेक्ट्स होते हैं। मतलब जो स्टेट गवर्नमेंट के अंडर में जो सब्जेक्ट्स होते हैं उसमें सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट ही जो भी है लॉ बना सकता है। जो यूनियन गवर्नमेंट के अंडर में जो भी लिस्ट होगी उसको यूनियन गवर्नमेंट ही लॉ बना सकती है। अच्छा, इन दोनों के अलावा एक कॉन्करेंट लिस्ट होती है। कॉन्करेंट लिस्ट वो लिस्ट होती है कि जिसमें कि स्टेट गवर्नमेंट और यूनियन गवर्नमेंट दोनों ही लॉ बना सकते हैं, पर अगर दोनों में असहमति होती है तो उस कंडीशन में यूनियन गवर्नमेंट का लॉ प्रिवेल करेगा। यानी कि अगर कौन, आपको पता ही स्टेट लॉ का मतलब सिर्फ स्टेट लॉ बनाएगा, यूनियन का मतलब यूनियन बनाएगा। ये एक फेडरल स्ट्रक्चर है हमारा, तो सब दोनों ही को स्टेट और यूनियन को अलग अलग पावर्स दी गई हैं। तो इससे अच्छा ये है कि अब जो कॉन्करेंट लिस्ट आती है, कभी कभी डिस्प्यूट हो जाता है, डिस्प्यूट ना हो उस कंडीशन के लिए कॉन्करेंट लिस्ट में ऐसा बताया गया हमारे भारतीय संविधान में, Indian Constitution में, कि जो भी कॉन्करेंट लिस्ट में स्टेट या यूनियन दोनों ही अगर नियम बनाते हैं, मान लीजिए वैसे तो ऐसा डिस्प्यूट हो जाता है कभी-कभी, डिफरेंट जब गवर्नमेंट होती है स्टेट्स में या आ, आ, हमारे यूनियन में, तो उसमें उस कंडीशन में अगर यूनियन गवर्नमेंट भी अगर एक लॉ बना रही है किसी भी सब्जेक्ट में और स्टेट गवर्नमेंट भी लॉ बना रही है किसी भी सब्जेक्ट में, तो <clears throat> उस कंडीशन में क्या होगा कि हमेशा यूनियन गवर्नमेंट का ही लॉ प्रिवेल करेगा। तो इसमें कोई भी डाउट नहीं। आपको एमसीक्यू में कभी, अच्छा एमसीक्यू की पॉलिटिकल की पॉलिटी की सीरीज़ जब हम लोग डिस्कस करेंगे तो उसमें ये सब पे क्वेश्चन आएगा एमसीक्यू का कि मतलब अगर डिफरेंट ऑफ इंटरेस्ट है या डिफरेंस ऑफ इंटरेस्ट स्टेट और यूनियन में है कॉन्करेंट लिस्ट में, तो किसका लॉ प्रिवेल करेगा, तो वहाँ पे आंसर हमेशा यूनियन गवर्नमेंट ही रहता है। अच्छा, अब अगला डिस्कस कर लेते हैं एट्थ schedule. एट्थ schedule में क्या है, ऑफिशियल लैंग्वेज। आपको पता ही है हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें लैंग्वेज लगभग 22 हैं, और जो भी हमारे संविधान में नई भाषाएं जुड़ती हैं, जो लैंग्वेजेस जुड़ती हैं, वो हमेशा एट्थ schedule के अंदर में जुड़ती हैं। तो लैंग्वेज से रिलेटेड जो भी प्रोविज़न है हमारा एट्थ schedule से रिलेटेड है। अगला जो नाइन्थ schedule है, नाइन्थ schedule में हम लोग डिस्कस करते हैं, मतलब बेसिकली ये नाइन्थ schedule इसको हटा दिया गया है, ये लैंड रिफॉर्म्स में है। तो जो schedule से रिलेटेड है वो <clears throat> लैंड रिफॉर्म से रिलेटेड है, और इसको अब बेसिकली आर्टिकल शायद थ्री समथिंग है उसमें मेंशन किया गया है नाइन्थ schedule में लैंड रिफॉर्म्स। इसमें बहुत ज़्यादा नहीं है, इसमें आपको मतलब इतना डिटेल में नहीं जाना है। अब टेंथ टेंथ schedule डिस्कस कर लेते हैं हम लोग। दसवीं अनुसूची, एंटी डिफेक्शन लॉ, इसको Hindi में बोलते हैं दल बदल कानून। ठीक है, दल बदल कानून।
दल बदल कानून हमारा टेंथ schedule में मेंशन है, ये बहुत ही पॉपुलर है, ये पूछा जाता है। मतलब वैसे तो इम्पोर्टेंट सारे बारह के बारह ही पूरे Schedules हैं, सारे इंपॉर्टेंट हैं, बट लगभग होता है क्या कुछ Schedules पाँचवा छठवां जैसे हो गया और तीसरा या चौथा में कन्फ्यूज़न हो जाता है, दसवां schedule एंटी डिफेक्शन लॉ है। तो ये सब आप लोग एकदम याद होना चाहिए किस आर्टिकल में क्या है। आप कोई भी एग्ज़ाम हो, चाहे यूपीपीसीएस हो, UPSC हो, SSC, रेलवे, बैंकिंग, कोई भी हो, schedule से क्वेश्चन आपको मिलता ही मिलता है। इसीलिए एक वीडियो मैंने सोचा बना दूं। अच्छा, तो टेंथ schedule में हम लोग क्या करते हैं कि एंटी डिफेक्शन लॉ है, दल बदल कानून। जैसे अभी आजकल इलेक्शंस चल रहे हैं, तो इलेक्शन से पहले क्या होता है कि एक जो नेता लोग होते हैं अपनी पार्टी छोड़ के दूसरे में चले जाते हैं। तो अभी तो ठीक है, उनकी वो सीट खाली हो जाती है क्योंकि उनको पता है दस दिन के बाद में इलेक्शन है। बट क्या है कि जैसे इलेक्शन हो गए हैं, उनके पाँच साल का पूरा टेन्योर है। अब टेन्योर होने के बाद में अब आ, उनको लगा कि अपॉर्चुनिटी मेरे पास इस गवर्नमेंट में नहीं है, अगली गवर्नमेंट में या अगली अपोजिशन वालों को लगता है रूलिंग गवर्नमेंट में हमारे पास अपॉर्चुनिटी है। तो एक निश्चित प्रपोर्शन गवर्नमेंट ने सेट किया है कि एक पार्टी अगर है उसमें एक लिमिटेड प्रपोर्शन अगर वो उस पार्टी को छोड़ के कोई भी पार्टी ज्वाइन करती है तो एंटी डिफेक्शन लॉ नहीं लगेगा। ठीक है। अब एंटी डिफेक्शन डिसाइड कौन करता है? ये स्पीकर ऑफ लोकसभा, कि इसने दल बदल कानून के अंडर में जिसने भी कोई भी नेता या कोई भी पॉलिटिशियन है उसने अगर कोई भी एक्ट ऐसा उसका दल बदल कानून के अंडर में आता है कि नहीं आता है, तो वो स्पीकर ऑफ लोकसभा और स्पीकर ऑफ राज्यसभा ही डिसाइड करता है। तो ये ये भी क्वेश्चन एक इंपॉर्टेंट है कि कौन डिसाइड करता है, तो इसका आंसर स्पीकर होगा। एंटी डिफेक्शन लॉ कौन डिसाइड करता है? स्पीकर ऑफ लोकसभा। तो अब क्या है, अब एग्जांपल मैं वही बता रहा था, जैसे मान लीजिए दो लीडर हैं, वो आ, वो जीत तो गए हैं इलेक्शन, लेकिन उन वो जीते हैं अपोजिशन पार्टी से। अब उनको लगता है कि अपोजिशन पार्टी में कोई करियर नहीं है, तो उनको थोड़ा सा एल्यूरमेंट मिल सकता है अगर रूलिंग पार्टी में जाते हैं तो एक एल्यूरमेंट रहेगा, उनको मिनिस्ट्रियल पोस्ट मिल जाएगी, उनका पोर्टफोलियो बेटर हो सकता है, अच्छा हो सकता है, तो लोग जाएंगे। तो अगर उस प्रपोर्शन जो भी एक डिसाइडेड है, एक मिनिमम प्रपोर्शन जो कि दल बदल कानून के अंडर में नहीं आता है, उससे कम अगर दो एक तीन वो वो अगर पॉलिटिशियंस जाएंगे तो दल बदल कानून के तहत उनकी मेंबरशिप जा सकती है उस हाउस की। तो ऐसा इसलिए बनाया गया है कि ताकि अब ये सब फिर दिक्कत हो जाएगी, अगर पता चला कोई पार्टी पावर में नहीं है तो उसके कुछ जीते हुए एमएलए पावर या कोई भी एल्यूरमेंट के चक्कर में दूसरी पार्टी के साथ मिल जाते हैं जाके, तो ऐसा ना हो इसलिए एंटी डिफेक्शन लॉ लाया गया। अब इलेवेंथ schedule जो है, इलेवेंथ schedule हमारा 1973 अ, अ, नहीं नाइनटीन सॉरी सेवेंटी थ्री नहीं, अ, ये शायद नाइनटीन टू या नाइन्टी थ्री में शायद आया था। अच्छा हाँ सॉरी, ये ये हमारा, मैं बताना कुछ और चाह रहा था, जो पंचायत है सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट के तहत ये हमारा इलेवेंथ schedule जोड़ा गया था।
अब इसमें क्या है, पंचायत से रिलेटेड, मतलब जो शुरू में हमारी केवल जो पं, ये थी पंचायत और म्यूनसिपैलिटी, ये शुरू से एडेड नहीं थी, बट इलेवन जो SCHEDULE आया उसमें हमारा जो responsibilities and power of panchayats, ये सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट के तहत ये SCHEDULE जोड़ा गया था। अब ये क्वेश्चन बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है कि जो पंचायती राज है, इलेवेंथ SCHEDULE ऐसे ही पूछ सकते हैं कि इलेवेंथ SCHEDULE किस अमेंडमेंट के तहत, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के तहत जोड़ा गया था, तो उसका आंसर सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट हो गया। अब अगर ये भी पूछा जा सकता है कि पंचायती राज के SCHEDULE के तहत जोड़ा गया सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट, तो इसको कैसे भी पूछ सकते हैं, बट मेन है सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट के तहत इसको जोड़ा गया था। अब अगला और लास्ट SCHEDULE जो है वो ट्वेल्थ SCHEDULE है। ट्वेल्थ SCHEDULE में basically municipalities, responsibilities and power of municipalities, ये ट्वेल्थ SCHEDULE में दिया हुआ है। ये सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट के तहत जोड़ा गया था। तो अब इसमें भी सेम क्वेश्चन है, सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट इंपॉर्टेंट है, तो ट्वेल्थ SCHEDULE किस अमेंडमेंट के तहत जोड़ा गया था, तो उसका आंसर सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट ही होगा। तो ये तो हो गया, ये तो हम लोगों ने सारे बारह के बारह हम लोगों ने schedules डिस्कस किए हैं। अब वो एकदम लास्ट जो हम लोग डिस्कस करने वाले थे कि एक ट्रिक, ट्रिक जिस ट्रिक के तहत हम लोग पूरा के पूरा SCHEDULE सिर्फ मुंह जबानी याद होना चाहिए, तो उस ट्रिक को हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। और मेरी गारंटी है आपको, इस वीडियो के बाद में आप लोग मुंह जबानी पूरा schedules आप लोग बता पाएंगे। और आपको बिल्कुल भी अच्छा लगे तो आप लोग मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइए कि आपको कैसा लगा। तो अब इसके बाद में हम लोग डिस्कस ये कर लेते हैं कि SCHEDULE में है क्या। पहला SCHEDULE है, इसको रिप्रेजेंट टी से करते हैं, मतलब पहले डिस्कस कर लेते हैं इसका जो शॉर्टकट है, इसका शॉर्टकट है टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम। इसको आपको सिर्फ इतना याद करना है, ये ट्रिक है टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम। जितने भी वर्ड हैं सबका मतलब है, इसको आप याद करेंगे। टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम में आपका बारह का बारह पूरा schedules आपकी मुंह जवानी याद होगा। टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम पहला SCHEDULE, इसको डिस्कस कर लेते हैं, आपको पता भी चल जाएगा इसको कैसे हम लोग कर रहे हैं। तो पहला जो SCHEDULE है, फर्स्ट SCHEDULE, इसमें क्या है, स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज। तो टी से है टीयर्स, टेरिटरीज, स्टेट टेरिटरी और यूनियन टेरिटरी। पहला SCHEDULE टी से है। दूसरा मैंने आपको बोला था सैलरी और इमोल्यूमेंट्स, मतलब कि जो वेतन है उसको ई से डिस्कस करते हैं, इमोल्यूमेंट्स ई से, ठीक है, वेतन। थर्ड SCHEDULE में क्या था, ओथ्स एंड अफर्मेशंस, ए से कर लेते हैं, ठीक है, सबकी जो भी आपको पता है प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट का इसमें एक्सेप्शंस होते हैं, ए से हो गया oaths and affirmations. R, R आता है राज्यसभा से related, R for Rajya Sabha. S, fifth schedule जो नॉर्थ ईस्ट के अलावा जो भी ट्राइबल स्टेट्स हैं, schedule areas and schedule tribes, तो ये आपको फिफ्थ SCHEDULE में एस से डिनोट होगा, फिफ्थ। सिक्स SCHEDULE में states of Assam, Meghalaya, Tripura, ये आपका नॉर्थ ईस्ट में आ गया, ये ओ से आ गया आपका। एफ, एफ और आ गया detailed list about state and sorry ये, हाँ सॉरी, हाँ ये सिक्स में ये आ गया। एफ से detailed list about state and union list. F से आप इसको, अब एफ से क्यों आया है, एफ से आप फेडरल कर लेते हैं, ठीक है। फेडरल स्ट्रक्चर है स्टेट में और ये लिस्ट से डिवाइडेड है, तो इसको एफ से है पूरा। इसको बेसिकली मैंने थोड़ा समझाने के लिए आपको ये डिटेल लिस्ट अबाउट कर दिया है, वरना इसको फेडरल स्ट्रक्चर अगर लिखा होता, ये बेसिकली फेडरल स्ट्रक्चर से रिलेटेड भी है, तो ये और आसान हो जाता। तो एफ से फेडरल स्ट्रक्चर, फेडरल स्ट्रक्चर से आप याद बस इतना रखिए कि जो डिफरेंट लिस्ट हैं, स्टेट्स और यूनियन लिस्ट हैं, वो फेडरल स्ट्रक्चर के अंडर में आती हैं, इसलिए एफ से यहाँ शॉर्टकट एफ बनाया गया है। थोड़ा समझाने के चक्कर में इसको थोड़ा सा मैंने डिटेल एक लिख दिया है, list of state and union concurrent list, बस उतना ही है, बाकी इसको फेडरल से आपको याद करना है। एट्थ में ऑफिशियल लैंग्वेज है, ऑफिशियल का ओ ले लिया। नाइन्थ का लैंड रिफॉर्म्स है, उस पहला अक्षर एल ले लिया। एंटी डिफेक्शन का एंटी डिफेक्शन इसका डी ले लिया। पी से पंचायती राज, एम से म्यूनसिपैलिटी। अब इसका शॉर्टकट क्या बन गया, T E A R S O F of O L D old P M, ठीक, ये आपका शॉर्टकट है। इसीलिए मैंने pdf में इसको दे भी रखा है, तो आप इसका या तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए या तो आप इसका pdf में डाल दूंगा इसके डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप लोग ले सकते हैं। तो इसका शॉर्टकट क्या है, टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम, ये आपका शॉर्टकट है और इसको आप बस याद कर लीजिए। टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम यानी कि आपके 12 का 12 SCHEDULE तैयार हो गए हैं और आपको अब कुछ भी याद करने की ज़रूरत नहीं। अब किसी भी एग्जाम में आए, पाँचवें में क्या है, आठवें में क्या है, दसवें में क्या है, हर अल्फ़ाबेट एक SCHEDULE को डिनोट करता है। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही है। कल हम लोग फिर नए शॉर्टकट वीडियो के साथ मिलेंगे और ऊपर का जो लिंक है एक अगले शॉर्टकट वीडियो का आई बटन पर मैं दे दूँगा, उसमें आप लोग उसको भी याद कर सकते हैं। और अगला वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए, किस टॉपिक का शॉर्टकट चाहिए, आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और हम लोग एक नया वीडियो एक शॉर्टकट ट्रिक के साथ बनाएंगे। और देखिए अगला वीडियो शायद मैं जो भी हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, कॉन्स्टिट्यूशन में जितने भी पार्ट्स हैं, 22 पार्ट्स हैं, अब उन पार्ट्स को याद करने के लिए हमारा अगला वीडियो होगा और अगली ट्रिक होगी। आपको मुंह जवानी पूरे 22 के 22 जो भी पार्ट हैं वो आपको मुंह जवानी याद होंगे और विद आर्टिकल, ये मेरा वादा है। आप लोग बस इसी तरह जुड़ते रहिए, इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए जिससे कि और मेरा और मेरी टीम का मोटिवेशन बना रहे। चलिए दोस्तों, thank you so much, thanks for loving और thanks for watching, thank you.